अब देखिए अगर इसके हेडिंग पे जाएं तो goods send to branch not given, समझ में आया? और इस सवाल में हमने स्टॉक में से क्या निकाला था? गुड्स सेंड, ठीक है, तो ये तो हमने कर ही लिया। ये आपका जर्नल सवाल है, इसमें ऐसा कुछ नहीं है जो कि आपको सोचना होगा। सर ये जर्नल सवाल है तो इसमें कुछ हेडिंग भी नहीं डाला उन्होंने, बोला भाई तू एक बार एक क्वेश्चन दे दिया, एक बार करके देख लो क्या आता है, ठीक है। गुड्स रिसीव एच ओ से, ठीक है, सब कुछ एकदम जर्नल है। बस यहां पे एक पॉइंट आ गया, allowances, allowances customer selling price already adjust while the invoice. चलिए मैं इसके ऊपर स्टार बना देता हूं और आप बहुत सारा दिमाग लगाइएगा इस पे, आपने खुद करके देखना है ये। यहाँ पे आप रुकोगे मुझे पता है, फिर भी आप एक बार दिमाग लगाओगे, फिर मैं क्लियर करूंगा ना तो कभी एग्जाम में भूलोगे नहीं वो, ठीक है। मैं पहले ये चीज बता देता हूँ। चलिए अब अगले सवाल पे आ जाते हैं। इसमें क्या पॉइंट है, कहता है stock at the end not given. तो यानी सर इस सवाल का की पॉइंट इनका क्या है बताने का, जो हम स्टॉक अकाउंट बनाते हैं ना, तो जो बैलेंस सीडी हमें गिवन होता था वो बैलेंस सीडी हमें गिवन, तो सर ये बैलेंसिंग फिगर निकल जाएगा। ये सिखाना चाह रहा है इस सवाल में ये। बाकी सब कुछ सेम है। देखो स्टॉक ओपनिंग दे रखा है, डेटर दे रखा है, गुड्स सेंड टू ब्रांच दे रखा है, सेल्स दे रखा है, कैश दे रखा है, क्रेडिट दे रखा है, कैश कलेक्शन फ्रॉम डेटर दे रखा है, goods return by branch to HO, goods transfer to Lucknow branch to Jaipur. अब ये वाली लाइन देखो, मैं समझा रहा था, goods transfer from Lucknow branch, कहता है ऑनकार लिमिटेड है दो ब्रांचेज, एक जयपुर है और एक लखनऊ है। Goods are invoice branch cost plus this expense, ये from the following necessary stock debtor system. अब हमें ये पता करना है कि भैया हमारा जयपुर है तो कौन सा ब्रांच है, जयपुर ब्रांच। हम कौन से ब्रांच है, जयपुर। अब कहता है कि गुड्स ना लखनऊ, कहां कहता है गुड्स ट्रांसफर फ्रॉम लखनऊ से जयपुर, तो हमारे पास आया है, तो कहां आएगा, नहीं हमारे पास आया है स्टॉक रिसीव हुआ है ना। कहता है कि goods transfer from Lucknow branch to Jaipur branch, तो कहता है show the profit earn at Jaipur branch. हम जयपुर ब्रांच के लिए काम कर रहे हैं, ध्यान से समझिएगा हम किसके लिए काम कर रहे हैं, और लखनऊ से सामान आ रहा है हमारे पास, तो हमारा स्टॉक क्या होगा, कम होगा, जब सामान आएगा तो बढ़ जाएगा ना। देखो हम हैं जयपुर, लखनऊ अलग है, लखनऊ से सामान हमारे पास आ रहा है तो स्टॉक क्या होगा, बढ़ेगा। तो स्टॉक बढ़ेगा तो स्टॉक अकाउंट में इंपैक्ट आएगा, और स्टॉक अकाउंट के किस साइड आएगा, डेबिट साइड में। ये हम पिछली क्लास में हमने थोड़ा बहुत देखा था, तो इस पॉइंट में ये आपसे करवाएगा। कहता है आपका शॉर्टेज, सर ये जो शॉर्टेज होता है ना इसको नॉर्मल लॉस मानिए, याद रखिएगा। शॉर्टेज को क्या मानना है सर, नॉर्मल लॉस मानना है शॉर्टेज को। नॉर्मल को बच्चे कह रहे हैं सर वॉइस कट रही है, अब, अब चेक करिएगा क्लियर, मैंने थोड़ा सा विंडो शिफ्ट कर दिया था वो। Shortage of stock branch at branch, एक होता है, एक दे रखा है शॉर्टेज और एक शॉर्टेज ब्रांच में है। तो सर हमारे ब्रांच वाला पार्ट है, ये शॉर्टेज पता नहीं तेरा कहाँ पे हुआ, एचओ में हुआ होगा, तो ये काम का नहीं है। दो शॉर्टेज दे रखा है, एक ब्रांच का शॉर्टेज दे रखा है और एक बोले कि भाई पता नहीं कहीं पे हुआ है, तो हम कौन से वाला शॉर्टेज कंसीडर करेंगे, ब्रांच वाला, ठीक है। तो ये हमारे काम का नहीं है, बाकी ब्रांच एक्सपेंस अकाउंट दे रखा है। तो इसमें कुछ मेजर पॉइंट मैं डिस्कस करता जा रहा हूं जो आपको सवाल करने में हेल्प करेगा, ठीक है। और ऑल्दो जो मैं डिस्कस कर रहा हूं ना, ये वीडियो भी आपको मिल जाएगी ताकि आप बाद में देख पाओ कि इसमें क्या मैंने बताया था एक्स्ट्रा जो कि क्वेश्चन आपको रोक सकता है करने से, ठीक है। चलिए इसके बाद यहां पे शॉर्टेज, शॉर्टेज का मतलब पता है क्या, इस अकाउंट में क्या चाहता है ये, बस थोड़ा आपको कोऑपरेटिव होना पड़ेगा क्योंकि सर एग्जाम पास में है। जब हम ब्रांच स्टॉक बनाएंगे ना तो इस सवाल में सब कुछ गिवन है, सब कुछ गिवन है, सब कुछ गिवन है, सब कुछ, फिर भी इधर बैलेंसिंग फिगर निकलेगा। किस साइड बैलेंसिंग फिगर निकलेगा? बाय साइड। तो बाय साइड में जो बैलेंसिंग फिगर निकलेगा that is shortage होगा, वो वो क्या होगा? तो इसका हेडिंग यही दे रखा है, शॉर्टेज आपको निकालना पड़ेगा इसमें। तो शॉर्टेज कहां निकलता है? बाय साइड में, जो भी बैलेंसिंग फिगर होगा। आप आंसर में भी चेक कर सकते हो, चेक करते जाइए। बाकी सब कुछ debtor waiter goods sent invoice price सब कुछ गिवन है, जिसमें कोई दिक्कत नहीं है। Return to branch, cash receive, discount allowed, branch expense paid by HO, branch account invoice, branch debtor. Check करिए आप, शॉर्टेज ही निकल रहा है, ठीक है ना। और प्रिपेयर ब्रांच बुक में ब्रांच स्टॉक अकाउंट बनाते हैं, ब्रांच डेटर बनाते हैं, ब्रांच एक्सपेंस सीख लिया, ब्रांच एडजस्टमेंट, तो वही चल रहा है, ठीक है। Sir surplus at branch account, एक यहां पे सर इस अकाउंट में आपसे क्या सिखाना चाहता है, वो सिखाना ये चाहता है इस अकाउंट में कि भैया ब्रांच में सब कुछ गिवन है, सब कुछ स्टॉक में गिवन है, सब कुछ स्टॉक में गिवन है, लेकिन इधर फिर भी कम पड़ ज्यादा आ रहा है बैलेंस। तो अब इधर जो बैलेंस आएगा उसको मैच करेंगे सरप्लस से, यानी सब कुछ गिवन है सर, ओपनिंग स्टॉक गिवन है, क्लोजिंग स्टॉक गिवन है, शॉर्टेज, एबनॉर्मल लॉस सब गिवन है, फिर भी बैलेंसिंग फिगर किधर आ गया, इधर आ गया। अब इसको क्या मिल, किस नाम से लिखे, तो इसको लिखना होता है सरप्लस के नाम से। अब देखा आपने, सब कुछ गिवन है, बैलेंसिंग फिगर बाय में आ रहा है तो किस नाम से, शॉर्टेज। सब कुछ गिवन है, बैलेंसिंग फिगर टू में आ रहा है तो, और शॉर्टेज को कौन सा लॉस मानना है हमें, नॉर्मल लॉस। एबनॉर्मल बताया, नॉर्मल बताया, नॉर्मल। और ऐसे इसको क्या मानना है आपका, नॉर्मल प्रॉफिट है। तो जब ब्रांच एडजस्टमेंट में जाएंगे ना तो ये वाला टू में निकला है तो किधर जाएगा, बाय में पूरा सरप्लस आ जाएगा जो भी निकलेगा, लोडिंग वेडिंग कुछ नहीं, पूरा। नॉर्मल लॉस को भी क्या करते हैं हम, पूरा ही दिखा देते हैं अपन, तो ऐसे ही ये पूरा आ जाएगा हमारा, समझ रहे हो। देखिए आप आंसर में देखिए, बस एक एक एडजस्टमेंट, मान लो एडजस्टमेंट ही हो गया सर, दिखाइए बुक, दिखाइए, दिखाना। प्रोग्राम ऑनर सब में होगा ये सवाल। सेवनटीन, यही है ना।
मिल गया।
अब यहाँ देखिए क्वेश्चन में ना सरप्लस निकल रहा है कितना, ग्यारह हजार। आप देखेंगे पूरा ग्यारह हजार पुट कर दिया उसने। ब्रांच शॉर्टेज को ना एबनॉर्मल मानना है आपको, मैंने गलत बोल दिया शायद। ब्रांच शॉर्टेज को एबनॉर्मल मानना है। देखो स्पॉइलेज को भी एबनॉर्मल मानना है और शॉर्टेज को भी एबनॉर्मल मानना है, ठीक है, ये ध्यान रखिए, लिख लीजिए आप। चाहे शॉर्टेज निकले वो भी एबनॉर्मल और स्पॉइलेज निकले वो भी एबनॉर्मल। और जबकि अभी पीछे करा था हमने शायद ये वाला शॉर्टेज वाला क्वेश्चन ना, स्पॉइलेज, स्पॉइलेज तो एबनॉर्मल का ही मान के करा था, ठीक है ना, हो जाएगा ये भी। आप इसमें सवाल में देखिए ऐसा कौन सा पॉइंट है, मैं फिर भी डिस्कस कर लेता हूं। कहता है भैया ब्रांच ने भेजे सामान, कहता है कॉस्ट प्लस पचास परसेंट, तो सेल्स पे होता है वन बाई थ्री, याद होगा थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री। कहता है इनवॉइस प्राइस पे सारी चीजें आ रही है, रिटर्न आ रहा है, कैश आ रहा है, डिस्काउंट आ रहा है, रेंट, पेटी कैश, पेटी कैश पे अभी मैं डिस्कस कर लूंगा क्या होता है पेटी कैश। ये रिवीजन ओनली, ये करने में मजा आएगा। रिवीजन ओनली में पता है क्या होता है कि मतलब तुमने सब कुछ सीख लिया है, एक बार इस सवाल को कर लो, अगर ये हो जाता है तो समझ लो जितना कॉन्सेप्ट पीछे करा है वो रिवीजन हो गया है। तो मैं ये वाला सवाल अभी करने वाला हूँ, रिवीजन ओनली, इसको लगा लेते हैं स्लाइड पे।
एक बार बताना कौन कौन से एबनॉर्मल लॉस में
स्पॉइलेज शॉर्टेज। चलिए सर चलिए, और नीचे देखो पता है क्या लिखा हुआ है जो मैं बता रहा था। देखो मैं ना, क्योंकि मैंने इस बुक को इतनी बार करा दिया ना बच्चों को, मुझे तो पता ही है क्या पूछा जाएगा इस बुक में। पिछले दस साल से तो यही बुक करा रहा हूं बच्चों को। तो देखो पहले मैंने बताया था कि लास्ट में सवाल में आपसे क्या बोला जा सकता है, verify net profit by branch, बताया था ना, एक सवाल दे देगा आपको और वो दो तरीके से पूछ लेगा। तो इसमें वही है, क्या बोल दिया आपको, ब्रांच डेटर स्टॉक डेटर से बनाइए और लास्ट में बोलता है वेरीफाई नेट प्रॉफिट। भाई कैसे करें, बोलता है डेटर वाला सिस्टम से बना लो और हो जाएगा वेरीफाई। तो इसको दोनों मेथड से करके देखना है, ठीक है ना, समझ में आया बात आपको? पेपर एग्जाम में नहीं आएगा ना, एग्जाम में एक ही मेथड आएगा। ये अपने आप को चेक करने के लिए, भैया आप सीख रहे हो, जो सही सीख रहे हो, कितना सीख रहे हो, मतलब कि आपको एक बता देना कि भैया दोनों मेथड में से प्रॉफिट सेम ही आता है। चलिए सवाल आपके सामने है। दीपक कहना है कि सर WHATS APP पे, WHATS APP पे डाउट सॉल्व बिल्कुल करते हैं, लेकिन कल से आपको पता ही है कि स्ट्रेटेजी चल रहा था थोड़ा बहुत, तो कल से मैंने किसी का डाउट सॉल्व नहीं किया है। करते हैं वैसे, कल से डाउट सॉल्व नहीं किया है मैंने फिलहाल, एक दो दिन हो गए, थोड़ा बहुत इसी में बिजी रह गए, बाकी डाउट आपके सॉल्व होंगे। और जैसे आपके ना लाइव क्लास के अंदर तो जो मर्जी पूछो मैं तो बता ही दूँगा, जो WHATS APP वाले डाउट है ना वो थोड़ा सा एक दो दिन में ठीक हो जाएगा वो। <coughs> ब्रांच स्टॉक बनाना है, एडजस्टमेंट बनाना है, ब्रांच प्रॉफिट एंड लॉस बनाना है, स्टॉक रिजर्व अकाउंट बनाना है। स्टॉक रिजर्व पे मैं क्वेश्चन मार्क लगा दूँगा, अभी नहीं सिखाऊँगा क्योंकि वो बच्चा कंफ्यूज हो जाता है, मैं सबसे लास्ट में बता दूँगा ये वाला क्वेश्चन लेके, ठीक है ना। तो क्या बनाना है, ब्रांच स्टॉक पहले से आता है, ब्रांच एडजस्टमेंट पहले से आता है, ब्रांच पी एंड एल नाम दो दे दिया हमने, एक ही में बना दिया था branch trading P and L से, ठीक है, वो सारा हमें आता है, हम बना लेते हैं फटाफट से। इसमें एक पॉइंट, ये सवाल मेरा कराने का एक ही पर्पस है कि मैं आपको इसमें एक पॉइंट सिखाना चाहता हूँ। सर क्या सिखाना चाहते हो इसके अंदर, पेटी कैश एक्सपेंस का ट्रीटमेंट। अगर हम देखें ना इसको, अगर आप ठीक से एक बार और जितने क्वेश्चन मैं करवा रहा हूँ, जितने कॉन्सेप्ट करा रहा हूँ, एक बार आप ठीक से ढंग से देख लो आप इसको अगर, तो उसमें क्या रहेगा आपका ना, रिवाइज हो जाएगा अच्छे से और आपको प्रॉब्लम ही नहीं आनी। डेटर अगेन यहाँ बना लेते हैं।
ये है ब्रांच स्टॉक। मैं पर्टिकुलर डेबिट क्रेडिट नहीं लिख रहा, ऐसा नहीं कि आपको नहीं लिखना, आपने भी लिखना है। ये डेटर अकाउंट, ठीक है सर, एक पीछे बना लेते हैं एक और अकाउंट,
नहीं।
ठीक है। चलिए फटाफट से देखते हैं। मैं सभी बच्चों को बोलूँगा कि भैया लॉ जरूर पढ़ लीजिएगा, लॉ आपके लिए देखिए काम का भी है और फिर थोड़ा टिपिकल भी है, उसमें सेक्शन लिखने नहीं लिखने, कैसे करने नहीं करने, वो जरूर ध्यान दीजिएगा। दस से पंद्रह दिन में आप लोगों का हो जाता है तो बहुत बढ़िया बात है वो। शाम की टाइमिंग है, कितने बजे की टाइमिंग है लॉ की? टी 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 एस पाँच से छः, तो टी टी एस पाँच से छः तो अभी चल रहा है, और लेकिन ये टी टी एस नहीं रहने वाला, इसे हम रेगुलर करने जा रहे हैं, तभी सिलेबस खत्म होगा। टी टी एस में कहाँ होगा, पंद्रह तीस टी टी एस में कितनी क्लासेस ही हो जाएगी आपकी, पाँच से छः। इसे रेगुलर करने वाले, और ऐसा हो भी सकता है कि एक पार्ट आपको आनंद सर करवा रहे हैं, तो एक पार्ट जल्दी कवर करवाने के लिए शायद एक पार्ट जो है पार्टनरशिप एक्ट वाला वो मैं करवा दूं फटाफट, और एलएलपी वाला मैं करा दूं, क्योंकि ये मेरा ही सब्जेक्ट है। आगे चल के मुझे एलएलपी अकाउंटिंग में पढ़ाना ही है, आगे चल के आपको पार्टनरशिप उसमें पढ़ाना ही, तो बस मुझे अलाइन करना होगा। जो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है ना, ऑफर एक्सपेंड, ऑफर है, एक्सेप्टेंस है, या फिर आपका क्वासी कॉन्ट्रैक्ट है, या फिर आपका जो भी अदर कॉन्ट्रैक्ट्स बन जाते हैं उसके अंदर, चाहे आपका बेला बेली जो भी पार्ट आता है हमारा, वो सारा वो आनंद करा देंगे, बाकी मैं करा दूंगा, क्योंकि टाइम का बहुत कंजेस्टेड है, नहीं तो मैं करा देता, ज्यादा नहीं है। मेन होता है उसके अंदर समझना, ठीक है। है एक बेलमेंट एंड प्लेज, ठीक है, बेलमेंट एंड प्लेज जब लॉ पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि जिसे हिंदी में सुपुर्दगी कहते हैं, कि अगर आपने किसी को कोई चीज सामान दे दिया तो इसका मतलब ये नहीं होता कि आप उसको साथ तोड़फोड़ कर दोगे। अगर जैसे मैंने बोला कि ले भाई मेरा मोबाइल ले ले, और आपने क्या करा उस मोबाइल को तोड़ दिया, तो मैं आपके ऊपर केस कर सकता हूँ, मेरे को उसी कंडीशन में मिलना चाहिए वापस।
सर वो तो मेरे हिसाब से मैं इस पर केस कर सकता हूँ, मेरे को ऐसे परेशान कर रहा है, एक साल की जेल होगी।
<laughs>
भाई वो बिजनेस लॉ में
चलिए, कहता है Subhash electronic has the branch in Chandigarh and Gwalior, whom goods are invoice cost plus 25%। Sir cost plus 25% है, सीधी सी बात है, कितने परसेंट पे खेलेंगे हम? 20% पे करेंगे। The following information transaction Chandigarh branch year ended 31 March. कहता है stock at invoice price, opening balance है तो balance BD, balance BD sir 40,000, balance BD के बाद डेटर का अकाउंट का बीडी, टू बैलेंस बीडी 12,000। सर एक पेटी कैश बोला है, मैं यहीं पेटी कैश बनाऊं, पीछे बनाऊंगा तो ज्यादा बढ़िया है। एक पेटी कैश एक्सपेंस अकाउंट भी बना देंगे, बोला नहीं है इसने। चलिए सर, इसके बाद पेटी कैश एक्सपेंस का 150 रुपया, तो ये पेटी कैश हमारा क्या होता है सर? पेटी कैश हमारा होता है क्या? एसेट। ध्यान रखिएगा क्यों होता है सर एसेट, चलो चर्चा कर ही लेते हैं आगे। तो पेटी कैश का मतलब होता है कि आपको ऑनर एक इकट्ठा लमसम अमाउंट दे देता है कि कोई भी अगर ऑफिस में आता जाता है तो उसके लिए खर्चे, यानी रोजमर्रा के खर्चे के लिए इकट्ठा पैसा दे दिया। मैंने मान लो आपको 5000 रुपए दे दिया डेली के खर्चे के लिए, 5000 रुपए आपको डेली के खर्चे के लिए मैंने दे दिया, तो मैंने अभी आपको 5000 दिया, खर्च तो नहीं हुए, तो मेरे लिए वो एसेट्स है, मैं ले भी सकता हूं आपसे वापस, तो वो एसेट्स है। तो पेटी कैश एसेट्स है, तो जब भी आपको पेटी कैश बढ़ाना हो, यानी जब जब आपको मैं पैसा देता जाऊंगा देता जाऊंगा, आप इधर लिखते जाओगे, और जैसे ही आप खर्चते जाओगे किधर लिखते जाओगे, बाय साइड। तो सबसे पहले इधर क्या आएगा सर, टू बैलेंस बीडी आएगा, और जो बच जाएगा वो किधर आएगा, बाय बैलेंस सीडी। अगर हेड ऑफिस मुझे पैसा देता जाएगा देता जाएगा, मैं इधर लिखूंगा, और बैलेंसिंग फिगर इधर जो भी निकलेगा, इस साइड में जो भी बैलेंसिंग फिगर निकलेगा वो क्या होगा, यूज। यूज का मतलब एक्सपेंस। ऐसे समझिएगा आप, आपको मैंने सुबह सुबह 5000 रुपए आपके पास पड़ा था, मैंने 2000 रुपए और दे दिए भाई खर्चे के लिए, पूरे दिन का खर्चा करना, टोटल पेमेंट कितना हो गया। शाम को आपने बोला सर 500 रुपए मेरे पास बचे हुए हैं, तो मैंने बोला भाई बाकी कहाँ गए, आपने बोले 2500 रुपए क्या हो गए खर्च। और पी एंड एल के अंदर खर्चा आता है, तो यहाँ पेटी कैश अगर मुझे लिखना होगा तो खर्चा बताइए कितना लिखूंगा मैं, 1000, 2000 या कितना, 2500 रुपए लिखेंगे। कहानी ये है पेटी कैश का। आप अकाउंट बनाना चाहते हैं तो अकाउंट बनाइए, नहीं तो नॉर्मली ऐसे भी कैलकुलेट कर सकते हैं, सुबह मेरे पास इतना था, बाद में इतना आया मेरे पास और बचा इतना, तो बाकी डिफरेंस के आगे हमारा खर्चा। सेम यही चीज पता है हम कहाँ करा करते थे, डेटर सिस्टम में। डेटर सिस्टम में क्या करते थे, ओपनिंग बैलेंस यहां लिख दिया, क्लोजिंग बैलेंस यहां लिख दिया, और जो एचओ ने दिया वो यहां लिख दिया, यही करते थे ना। तो उससे क्या होता था, ओवरऑल ऑटोमेटिकली खर्चा यहां पे आ जाता था। जैसे कि मैं इसको अगर पुट करूं तो ओपनिंग बैलेंस इधर, क्लोजिंग बैलेंस कितना 500, और मैंने कितना दिया, तो अल्टीमेटली देखो कंज्यूम कितना आ गया, आ गया ना पच्चीस सौ। तो वहाँ वाले पे डेटर सिस्टम के अंदर हम दिखाते थे ओपनिंग, क्लोजिंग और इधर एचओ से, तो ऑटोमेटिकली एक्सपेंस उसके अंदर आ जाता था, हमें दिखता नहीं था लेकिन ऑटोमेटिक एक्सपेंस। लेकिन इस वाले अकाउंट में तो आपको एक्सपेंस दिखाना पड़ेगा, तो इसलिए यहाँ पे मैं एक अकाउंट बना लूँ या आपका नॉर्मली यूज कर लूँ। तो सबसे पहले पेटी कैश में क्या आ जाएगा इस साइड में sir, to balance, to balance BD, फिर by balance CD. Sir BD सवाल में डेढ़ सौ रुपए कहता है। आ जाइए सर आगे, हम पेटी कैश के बाद आ जाते हैं ट्रांजैक्शन इक्कीस बाईस में, goods sent to branch at invoice चार बीस टू गुड सेंट। इसके बाद कहता है कि goods return to HO head office invoice price by return. इसके बाद कैश सेल्स तीन लाख एक लाख एक लाख पांच हजार,
एक लाख, एक लाख क्रेडिट सेल है एक लाख अस्सी हजार। नॉर्मल लॉस है एट इनवॉइस प्राइस
कैश सेल्स हो गया, क्रेडिट सेल्स हो गया, नॉर्मल लॉस। अब देखो नॉर्मल बता दिया इसने, देखो कितना आसान क्वेश्चन था। एनएल लिख रहा हूं मैं
तीन सौ पचास,
तीन सौ पचास। गुड्स प्लीफर्ड एबनॉर्मल होता है, प्लीफर्ड का मतलब होता है चोरी हो जाना। प्लीफर्ड नॉर्मली होता है क्या है, जैसे कि दुकान गोडाउन से सामान ना छोटे मोटे चोरी हो जाते हैं ना, उसे प्लीफर्ड बोलते हैं। जैसे मान लेते हैं कि चूहे ने खा लिया तो वो प्लीफर्ड के अंदर काउंट हो जाता है, ठीक है। तो छोटी मोटी चोरी को कहते हैं। तो गुड्स प्लीफर्ड कौन सा लॉस होगा, एबनॉर्मल गुड्स प्लीफर्ड।
तीन हजार,
मैं थोड़ा शॉर्टकट लिख रहा हूं शॉर्ट फॉर्म में। गुड्स लॉस बाय फायर, ये कौन सा लॉस होगा, लॉस बाय फायर। इसके बाद insurance company paid loss by fire. जब इंश्योरेंस कंपनी पेमेंट करती है तो याद होगा पी एंड एल में मैंने लिखवाया था फॉर्मेट में कि भैया ये होगा आपका ट्रेडिंग और ये होगा ट्रेडिंग और इंश्योरेंस कंपनी दे तो इधर लिख देना।
तीन हजार,
कितने,
तीन
चार तीन।
तीन हजार,
चलिए इंश्योरेंस कंपनी ने तीन हजार दिया। Cash sent for petty cash बत्तीस हजार रुपए। हाँ, cash sent for petty expense, तो किसने भेजा, हेड ऑफिस ने बोला ले भाई बत्तीस हजार खर्च कर लियो, तो ठीक है भाई बत्तीस हजार खर्च करने की बात कर रहे हैं तो एचओ से आ गया पैसा। इसके बाद बैड डेट्स चंडीगढ़, तो बैड डेट्स इधर आ जाएगा
चार सॉरी चार
और यही बैड डेट्स दूसरी एंट्री यहां भी कर देंगे हम, टू बैड डेट्स।
इसके बाद goods transfer to Gwalior branch under instruction, Gwalior branch को ट्रांसफर, देखो टू वर्ड है तो हमने दिया होगा। और वैसे भी देख लो हम कौन से ब्रांच बना रहे हैं, हम बना रहे हैं क्या, चंडीगढ़, और हम ग्वालियर को ट्रांसफर कर रहे हैं, तो इसका मतलब सर अगर हम किसी को दे रहे हैं तो हमारा स्टॉक कम हो रहा होगा, तो हम किधर लिखेंगे, बाय गुड्स ट्रांसफर, कितने का, बारह सौ, ठीक है। और कहता है कि
इंश्योरेंस चार्ज पेड करा ऑफिस में।
goods transfer to Gwalior as per the instruction from HO, अच्छा ये पूरा यही पार्ट है ना। Insurance charge paid by HO, HO ने पेड किया, भैया कोई भी पेड करा खर्चा तो हमारा खर्चा रहेगा, और यहां आ जाएगा insurance.
Goods return by debtor.
Goods return by debtor, debtor वापसी कर रहा है तो बाय रिटर्न,
हाँ।
और जब रिटर्न करेगा तो हमारा स्टॉक भी बढ़ेगा ना।
बैलेंस दे दिया इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस का।
इसके बाद बैलेंस पेटी कैश का दे दिया बैलेंस, डेटर का दे दिया, डेटर का by balance CD, sir by balance CD कितना है डेटर का, ग्यारह हजार। और स्टॉक का बोलता है हम नहीं बता रहे तुम बताओ।
ठीक है।
और पेटी कैश का कितना दे दिया, ढाई सौ। तो सर यहां पे जो भी निकलेगा वो कंज्यूम निकल जाएगा, फटाफट निकाल ही लेते हैं, बत्तीस
नो नो
और ढाई सौ माइनस करो क्या आ जाएगा, बाय कंज्यूम या, या बाय एक्सपेंस, कितना आएगा माइनस करो,
इकतीस
इकतीस हजार। और ये इकतीस हजार खर्चा है क्योंकि, तो ये खर्चा आ जाएगा टू पेटी कैश।
इकतीस हजार।
हाँ ये थर्टी, हाँ तो ये अच्छा इधर वन फिफ्टी इधर टू फिफ्टी करते हैं, थर्टी कितना आएगा ये, thirty nine hundred thirty one,
भैया एक बार
सही बोल रहा है, नाइन हंड्रेड थर्टी थाउजेंड आएगा, ठीक है। आ जाते हैं, पेटी कैश हो गया, ये हो गया। Goods transfer to Gwalior given as in transit, कहता है भैया जो मैंने सामान भेजा है ना ग्वालियर वो ट्रांजिट में है, रास्ते में है, तो मैंने भेजा है ना, तो भाई रास्ते में तो तू समझ, अगर मेरे पास आ रहा होता तो फिर मैं समझता, सीधी बात है। तो इस ट्रांसफर का कोई मतलब नहीं है। प्रिपेयर ब्रांच स्टॉक बना रहे हैं, एडजस्टमेंट बना रहे हैं, सारी चीजें हम बना के चल रहे हैं। किसी के ऊपर क्वेश्चन मार्क तो हमने नहीं लगाया अभी तक, यानी सब कुछ कर रहे हैं। कहता है कॉस्ट प्लस पच्चीस यानी बीस परसेंट पे काम करने वाले हैं हम।
भैया उधर इकतीस नौ सौ आएगा
किसमें?
पेटी कैश में।
चार सौ चार चार सौ माइनस करना है
यस
ढाई सौ
नीचे ना।
ओके,
नीचे
हाँ
अरे नीचे थर्टी वन लिखा है भाई, मैंने बात करी वो भी ठीक कर दो।
भैया वो इधर भी दूसरे साइड भी ठीक कर देना।
टोटल ठीक
इसको पूरे को मिटा देते हैं बस, ठीक है।
बस।
अब बात करते हैं फटाफट यहाँ से टोटल करने का। टोटल करो चालीस, चार बीस, चार साठ, पाँच सौ। मैंने देखो फटाफट कर लिया टोटल, आपने भी करना है। बैलेंसिंग फिगर निकालो क्या आता है, चार साठ पाँच सौ, फटाफट से निकाल लो तेजी में। मैं इसको भी बंद कर दूँ यहाँ। टू क्रेडिट सेल्स, डेटर को भी ध्यान देखना, देखो क्रेडिट सेल्स उठा के लिख रहा हूँ, दे ही रखा था सवाल में। एक अस्सी, एक बीस, तीन लाख बाय कैश। क्या
एक एक लाख चालीस हज़ार एक सौ पचास।
कहाँ पे?
सीडी
एक लाख,
एक इकहत्तर आएगा भैया।
एक चालीस
भैया वहाँ डेटर बारह हजार ना कि एक भी।
ये चलो ऊपर वाला बताओ, मैं देख लेता हूँ उसको।
ऊपर वाला एक लाख इकहत्तर हजार एक सौ पचास। हाँ।
चालीस।
एक चालीस है। अरे बुक में तो चेक कर ले भाई, वेरीफाई तो कर ले पहले।
नहीं सेवन।
फोर्टी वन है।
फोर्टी वन आ रहा है पक्का?
भैया जो आपने अमाउंट लिखा उसको माइनस करके तो यही आ रहा है एक इकहत्तर।
अरे यार
नहीं भाई, बुक के अंदर कुछ भी दे रखा हो, हमारा भी आना चाहिए ना। यही आ रहा है, सेम आ रहा है, ठीक है, देख लो एक बार मोबाइल में देखो, ऐसी गलती हो ही जाएगी। अब चलिए ये अकाउंट प्रिपेयर, यहाँ से बैलेंसिंग फिगर निकालिए, क्या निकलेगा यहाँ से बैलेंसिंग फिगर? कैश
मेरा वो एक इकतालीस एक सौ
एक सौ पचास।
एक इकतालीस एक सौ पचास। चलिए दिखा दो, कैलकुलेटर नहीं निकल रहा था। बारह हजार, अस्सी हजार, एक लाख माइनस चार सौ, पाँच सौ, ग्यारह हजार, ये आ गया एक अस्सी एक सौ,
पचास। देखना।
बारह हजार, एक अस्सी, चार सौ,
एक अस्सी।
है ना, ठीक है ना। चलिए अब लोडिंग की बात करते हैं। ये अकाउंट भी फुल बन गया। अब लोडिंग इस पे निकलेगा, इस पे निकलेगा, इस पे, सब पे कितना लगेगा? बीस बीस परसेंट बाय साइड में आएगा, ठीक है, आप बताइएगा देख के। तो बाय साइड में लोडिंग आएगा, पहले ओपनिंग स्टॉक पे लोडिंग चालीस पे बीस परसेंट, बाय आपका गुड सेंट पे लोडिंग आपका कितना था? एक चालीस चार, चार बीस का एटी फोर। इसके बाद क्या था सर? बाय गुड्स रिटर्न भी था ना, रिटर्न कितना आएगा? 500 का रिटर्न ही था, 500 का कितना आएगा? आ, हाँ रिटर्न पे कहाँ, दूसरा वाला रिटर्न पे लगेगा। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हाँ रिटर्न पे नहीं आएगा, इस पे नहीं आएगा, इस पे नहीं आएगा, बाकी ये वाला रिटर्न पे आएगा, ये वाला रिटर्न पे आएगा। तो टू लोडिंग, किस किस चीज पे लोडिंग है ये बता दो मुझे, इसको ना एक ही बार कॉपी कर लेते हैं। नॉर्मल लॉस और लो बहुत सारा लिख दिया। नॉर्म रिटर्न पे आ गया हमारा 3000, ट्रांसफर 12000, गुड्स ट्रांसफर 12000 पे कितना आएगा? 2400। यहाँ पे आ गया नॉर्मल, पहले हमारा क्या है रिटर्न कितना था, ट्रांसफर, इसके बाद नॉर्मल लॉस पूरा ही कितने, इसके बाद शॉर्टेज था, शॉर्टेज था स्पॉइल, पहले प्लीफर्ड था ना, एक नॉर्मल लॉस है हमारा और एक गुड प्लीफर्ड है, एक लॉस बाय फायर है, दो और है, तीन और है। तो सर एक आ गया हमारा लॉस बाय फायर, कितने रुपए का था, एक प्लीफर्ड और एक टू लोडिंग क्लोजिंग स्टॉक, बताइए ये कितना था। प्लीफर्ड पे यहाँ 600, तो यहाँ पे 600 था तो 1400, यहाँ फायर पे 800 तो यहाँ, यहाँ 1200, सही चल रहे हैं ना। अब लोडिंग क्लोजिंग पे, क्लोजिंग कितना एबनॉर्मल है ना, तो एबनॉर्मल लॉस बाय फायर में 4000 का 800 आ गया और उधर 3200 आएगा, फिर मैंने 12 लिखा है, ठीक है। अब आ जाते हैं आगे, किसका, एक इकतालीस एक सौ पचास का बीस परसेंट, अट्ठाईस दो सौ तीस, अट्ठाईस दो सौ तीस। अब फटाफट से निकालते हैं जीपी।
एटी फोर और एट नाइन्टी टू, अब माइनस कर दो नाइन्टी टू माइनस में तीन हज़ार माइनस में चौबीस सौ माइनस में तीन सौ पचास, आठ सौ माइनस छः सौ, छप्पन दो सौ पचास। चेक करिए जीपी। हाँ छः सौ बीस, सॉरी छप्पन छः सौ बीस, मेरे कैलकुलेटर में ये दिख रहा है, मैंने बोल गलत दिया, छप्पन छः सौ बीस। और बाय साइड में और इधर कर देंगे हम टोटल उनसठ छः सौ और टू आ जाएगा हमारा नेट प्रॉफिट, माइनस चार सौ माइनस दो सौ माइनस इकतीस नौ सौ माइनस चार सौ और माइनस बत्तीस सौ, बाईस पाँच सौ बीस आ रहा है
पाँच सौ बीस।
आंसर। मैंने कुछ इसका कैलकुलेटर बड़ा खतरनाक है।
करना है
ये चौदह सौ ठीक लिखा है मैंने, चौबीस सौ एबनॉर्मल, हाँ तो कितने,
क्या?
हाँ भाई।
पता नहीं कैसे आता है।
इक्कीस पाँच सौ बीस। आंसर चेक करिए, आंसर चेक करिए, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, सवाल देखो हम करते जा रहे हैं, थोड़ा मैं स्पीड लेके चल रहा हूं, लेकिन आप इसको एक बार आराम से देखिएगा और इस सवाल को दोबारा दोबारा से करना है आपने। चैप्टर में आप देख रहे हो कि घुमा फिरा के अगर आपको बेसिक कॉन्सेप्ट अगर स्ट्रांग तरीके से पता चल जाए तो आप सवाल को कर सकते हो। थोड़ा आपको मेहनत करना होगा, मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि टाइम कम है, नहीं तो मैं सारे सवाल बोर्ड पे कराता। अब अगर सारा सवाल कराऊंगा तो भैया एक चैप्टर में ही उलझ जाएंगे तो फायदा नहीं है हमारा। तो कुछ एफर्ट आपको लगाना है, आपको इसके सॉल्यूशन भी गिवन है, सॉल्यूशन को भी देख के जो समझ में नहीं आता उस चीज के लिए, जैसे कि मैंने तीन चार क्वेश्चन को मैंने समझा दिया, वो आपने करने हैं ट्राई, ठीक है। आगे देखते हैं कुछ और भी कर सकते हैं क्या हम। क्वेश्चन पंद्रह सिंपल है, हो जाएगा। सोलह भी सिंपल है, हो जाएगा। सत्रह मेरे को लग तो नहीं रहा, बाकी cash in hand opening debtor ये भी हो जाएगा आपका। अब आप ना बीस तक ट्राई करेंगे सिंपल। हाँ कल की छुट्टी है आपकी, अगली क्लास जो आएगी आपकी वो आएगी थर्सडे, दो तारीख कब है सर?
और मैं आप सभी बच्चों को ना जो थ्योरी आपके एग्जाम में आएगा, इतने मैं थ्योरी की वीडियो का लिंक दे दूंगा, जैसे कि आपका क्या है सर, बिजनेस एंटिटी क्या है, जो अजम्पशन और प्रिंसिपल है, वो थ्योरी का पूरा मैं अपलोड कर दूंगा थ्योरी वाले सेक्शन में, जो कि दो दिन का आपका उसमें हो जाएगा, करीब दो से ढाई घंटे की क्लास है, वो कवर्ड हो जाएगा आपका। ठीक है, कोई डाउट? तो बीस तक आपने सवाल करने हैं इसके।